नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर। आज से हजारों वर्ष पूर्व हमारे ऋषियों ने जो विज्ञान बताया था, आज भी वो बिल्कुल मॉडर्न जो मेडिकल साइंस है उसकी कसौटी पर खरा उतरता है। सिद्धसिद्धांतपद्धति में गुरु गोरखनाथ जी प्रथम दिन से लेकर नौ महीने तक मां के गर्भ में भ्रूण कैसे विकसित होता है उसकी संपूर्ण जानकारी देते हैं। यानी वो ब्रह्मांड को ही, इस देह को, इस पिंड को छोटा रूप मानते हैं। पूरे ब्रह्मांड का एक छोटा रूप ये पिंड है, ये शरीर है, ये देह है, ये बॉडी है। तो इसके अंदर कहते हैं कि प्रथम दिन यानी फर्स्ट डे होता है, शुक्राणु यानी स्पर्म और अंडाणु ओवम मिश्रित होकर गाढ़ा हो जाता है। मॉडर्न मेडिकल साइंस भी ये बातें मानता है। दूसरा, सात रात्रि के बाद आफ्टर सेवन नाइट्स बुलबुले यानी बब्बल के आकार में आ जाता है। ठीक है, मां के गर्भ में जो भ्रूण होता है वो बब्बल के आकार में या बुलबुले के आकार में आ जाता है लगभग एक सप्ताह के दौरान। पंद्रह दिन में यानी फिफ्टीन डेज के बाद गोल पिंड यानी राउंड बॉडी हो जाता है, गोलाकार हो जाता है वो भ्रूण। लगभग एक मास में, वन मंथ में ठोस हो जाता है, सॉलिड हो जाता है। दो मास में शिरोभाग दिखने लगता है, यानी सिर का छोटा सा भाग, हल्का सा भाग दिखने लगता है। तीन मास में, थ्री मंथ्स में हाथ पैर आदि अंग बनने शुरू हो जाते हैं। ठीक है, चतुर्थ मास में यानी फोर्थ मंथ में आंख, नाक, कान, मुख, लिंग, गुदा आदि बनने शुरू हो जाते हैं। पंचम मास में यानी फिफ्थ मंथ में पेट व पीठ का आकार बनने लग जाता है। सिक्स्थ मंथ में, छठे महीने में नाखून, बाल आदि बनने लग जाते हैं और जो दिखाई भी देते हैं। आजकल जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी से स्कैन करते हैं बच्चे को माँ के गर्भ से, तो कि बच्चा ठीक है या नहीं है, तो वो दिखाई देने लग जाता है। सातवें महीने में, सेवन्थ मंथ में कहते हैं कि अंगों में चेतना आ जाती है, पूर्ण चेतना आ जाती है। आठवें महीने में मानव शरीर के समस्त लक्षण आ जाते हैं। जो एक मानव शरीर में जो भी सिम्टम्स होते हैं वो सब दिखाई देने लग जाते हैं। बच्चा एक्टिविटी करता है, घूमता है, फिरता है, पूरा निर्माण हो जाता है। नौवें महीने में, नाइन मंथ में जीवात्मा को सत्य स्वरूप का ज्ञान हो जाता है, यानी उसके अंदर जीवात्मा प्रवेश कर चुकी होती है पहले ही, लगभग बताते हैं तीसरे महीने में प्रवेश कर जाती है। तो उस समय उसको सत्य स्वरूप का ज्ञान हो जाता है कि क्या सच है क्या गलत है। और जो दसवां महीना होता है, ट्वेल्थ मंथ होता है, जैसे बच्चे नौ महीना पूरा करता है माँ के गर्भ में, अज्ञान बालक के रूप में माँ के गर्भ से योनि द्वार के द्वारा बाहर की दुनिया में आ जाता है। यानी माँ की कोख में कोख में वो बच्चा एक अलग दुनिया में रहता है, एक ब्रह्मांडीय दुनिया होती है, उसमें रहता है, उसके बाद वो बाहर आ जाता है। तो ये बताया गया है सिद्धसिद्धांतपद्धति में, जो बिल्कुल मॉडर्न मेडिकल साइंस है उसकी कसौटी पर बिल्कुल खरा उतरता है। तो आज के लिए इतना ही, आप सबका धन्यवाद।